हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब आशा करतिया सब ठीक होंगे आज मैं आपको यह सुन्दर सा प्यारा सा डिजैन बनाना सिखाऊंगी यह फोर फंदों का डिजैन है और टूरों में बनके त्यार हो जाता ठीक है आप अपने हिसाब से प्रोजेक्ट में फंदे लेके और बा से बुनेंगे सीधा एक बार ही बुना इसको निकालेंगे नहीं ऐसे ही इसको एक बार ही और बुल लेंगे ठीक है इसके उपर फंदा एक बार ही और कर लेंगे एक फंदे से दो फंदे ठीक है ऐसे ही अगले फंदे में एक बार ही दो ठीक है ऐसे नेक्स्ट ऐसी तरह है त से एक के दो फंदे बनाने हमें सिंपली कहीं से भी निवु न बस एक बार करके दुबारा से इसी पर राउंड दे देना ठीक है तो फिर यह एक हमारे इस्टिक इसी तरह मैं आपको फूरी रोग कंप्रीट करके दिखाती हो यह देखिए फ्रेंड्स मैंने अपने रोग कंप्रीट कर लिए अब हमारी डिजैन की सेकेंड सलाई टिक है बैक साइड से अब इसमें ध्यान देना जो हमारे यह फंदा इसको हम खोलेंगे एक खोला तो कोलने टीश्रा संड़ एल मद फंदों को खौल के और देखो जो हमारे फस्ट फंद़ ना फस्ट फंद इह फस्टब स्ट रिफा पांद इसको हम आग एक तरफ लेके आएंगे और जो यह आगेके दो फंदे हैं इनको हम पीछए तरफ कि देखे ल इसको simply हम बुन लेगे अब ये हमारा स्टीच इसको हम बुनेंगे फिर आगे दिखो ये जो हमने रोल किया था जो एक फंदे से दो फंदे बनाया था उसको हम खोलेंगे तो यह वाले फंदे को आप देखो यह वाले फंदे को आगे करेंगे तो तीसरा फंदा है इसको पीछे की साइड से पहले बुनेगे टिक है यह आगे बस ही हमारे दो सुलाइय का डिजैन है बन गए न हमारे डिजैन अब यह अपने अश्टिक ऐसे ही और यह वाला फंदा है पहले वाला थर्ड वाला फंदा इसको आग एक ही फंदेखा यह फिर करना है यह की फंदे को आगे लेके आना है पहले बुनना है इसी तरह मैं यह आपको रोग कंप्लीट करके दिखाते हूं ठीक है यह देखिए फ्रेंड्स मैंने अपनी रोग कंप्लीट कर ली है आश्या करक्तिव कि आपको यह डिजैन समझ में आ गया होगा यह केवल दो सुलाईयों का यह डिजैन है ठीक है यह देखने में बहुत ही सुन्दर लगता है फिर मिलेंगे नेक्स डिज़ों में कि अवज को है है यह आश्या को है आशिए भी है यह दो सुलाओ दो झाल झाल